हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ इतनी ज़्यादा टेस्टी और चटपटी सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, वो भी गेहूं के आटे से ना कि आप बनाओगे तो कहोगे कि वाह कितना ज़्यादा कुरकुरा और क्रिस्पी बना है कि लग ही नहीं रहा गेहूं के आटे से आपने बनाया हुआ है। तो बहुत ज़्यादा कम समय में ढेर सारा नाश्ता बना करके हम आज तैयार करने वाले हैं और बहुत ज़्यादा हेल्दी तरीके से, वो भी गेहूँ के आटे से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले 1 कप हम गेहूँ का आटा ले लेंगे। नॉर्मल जो हम लोग रोटी बनाने के लिए आटा इस्तेमाल करते हैं वही वाला आटा मैंने लिया हुआ है 1 कप।
उसके बाद हम इसमें दो चुटकी के आसपास नमक डाल लेंगे। उसके बाद से फिर मैंने इसमें डाला हुआ दो चम्मच तेल, नॉर्मल रिफाइंड ऑयल का मैंने इस्तेमाल किया हुआ। आप चाहें तो यहाँ पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल को अच्छे से हम आटे के साथ मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें एक अच्छा सा मोयन आ जाए। तो लगभग एक से दो मिनट तक अच्छी तरीके से हाथों से मसल करके इसमें अच्छा सा मोयन बना लीजिएगा। उसके बाद से इसमें थोड़ा थोड़ा करके हम पानी डालेंगे और डालते हुए इसका एक अच्छा सा मीडियम सा आटा गूँथ करके तैयार कर लेंगे। घर में जैसे हम नॉर्मल रोटी के लिए आटा गूँथते हैं, थोड़ा सा उससे हम सख्त आटा गूँथेंगे। तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हो इस तरीके का थोड़ा सा हल्का सख्त आटा गूँथा हुआ है मैंने। अब हम आटे को ढक करके रख देंगे 10 मिनट के लिए रेस्ट पर। जब तक हमारा आटा रेस्ट हो रहा है तब तक हम स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई में दो चम्मच तेल ले लेंगे। कढ़ाई की जो फ्लेम होगी उसे हम मीडियम फ्लेम पर रखेंगे। उसके बाद से हम इसमें दो चुटकी अजवाइन, दो चुटकी के आसपास मेथी डाल लेंगे। ये जो चीज़ें मैं डाल रही हूँ फ्रेंड्स ना, इसे डाल करके अपनी स्टफिंग में देखिएगा बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। तो दो चुटकी साथ में हम राई डालेंगे। अगर पीली वाली हो तो आप पीली वाली राई डाल सकते हैं, काली वाली हो तो काली वाली डाल सकते हैं। उसके बाद दो चुटकी इसमें मैंने सौंफ डाली हुई है। दो चुटकी के आसपास मैंने इसमें खड़ा धनिया डाला हुआ। उसके बाद से मैंने इसमें दो चुटकी मंगरेल और दो चुटकी जीरा डाला हुआ। इन चीज़ों को डाल करके मिक्स कर लेंगे। उसके बाद से दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक प्याज को बिल्कुल बारीक कट करके इसमें डाल लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर अपने मनपसंद की सब्जियों को भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप अपनी स्टफिंग मनपसंद की बनाना चाहते हैं तो आप अपने पसंद की चीज़ें इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैंने इसमें लगभग दो चम्मच थोड़े से हरे मटर डाले हुए हैं। अगर आपको हरे मटर नहीं डालने हो या ना हो तो आप इसकी जगह मूंगफली, चना, अपने पसंद का कोई भी चीज़ डाल सकते हैं। उसके बाद से एक टमाटर बिल्कुल बारीक कटा हुआ, हल्का सा हम टमाटर को भून लेंगे कि हल्का सा ये सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि मटर को पकने में काफ़ी टाइम लगता है। अगर हम उतना टाइम लगाएंगे तो हमारी जो स्टफिंग है और जो प्याज और बाकी की जो चीज़ें हैं वो जल जाएंगी। तो इसलिए थोड़ा सा हम टमाटर को बस सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। उसके बाद से मैंने आलू को थोड़ा मोटे मोटे पीसेस में देख सकते हो आप लोग, मैंने तोड़ लिया हुआ है। बहुत ज़्यादा बिल्कुल मैश नहीं किया हुआ है, बल्कि थोड़ा थोड़ा मोटा मोटा ही रखा हुआ है, क्योंकि जब हम मार्केट वाला samosa खाते हैं ना तो उसमें थोड़ी थोड़ी मोटी मोटी से आलू की गुठलियाँ रहती है, जो कि खाने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो इसलिए मैंने आलू को थोड़े खड़े खड़े पीसेस में ही रखा हुआ है। उसके बाद से मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच नींबू का रस, जिससे कि इसमें थोड़ा सा बहुत ज़्यादा अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। फ्रेंड्स आप कभी भी कोई स्टफिंग बना रहे हो ना, एक बार इस तरह की स्टफिंग बना के देखो, फीलिंग में बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा आपको। उसके बाद से मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच चाट मसाला। उसके बाद से मैं इसमें डाली वन एंड थर्ड टी स्पून गरम मसाला। आप अपने मनपसंद का कोई भी गरम मसाला ऐड कर सकते हैं। स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल लेंगे। अगर अपने उसके बाद से वन एंड थर्टी स्पून काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच कसूरी मेथी। इन चीज़ों को डालने के बाद अच्छी तरीके से हम इसे सारी चीज़ों और मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। ध्यान दीजिएगा, इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। वन एंड थर्टी स्पून के आसपास हम इसमें हल्दी पाउडर डाल लेंगे, या फिर आप चाहो तो दो से तीन चुटकी हल्दी पाउडर डाल सकते हो। उसके बाद से हम इसे ढक करके एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे ताकि जो मटर है और अच्छी तरीके से पक जाए, जो मसाले हैं वो भी अच्छी तरीके से आलू के साथ मिक्स हो जाए और पक जाए। तो दो मिनट पकाने के बाद हमारी स्टफिंग बन करके तैयार हो गई है। चलिए इसे निकाल करके रख देते हैं साइड में ठंडा होने के लिए। जो हमने आटे को रेस्ट पर रखा हुआ था उसे निकाल लेंगे और अच्छी तरीके से एक मिनट के लिए मल लेंगे, ठीक है। उसके बाद से इसे दो पार्ट्स में मैंने बांट लिया हुआ, दो बड़ी बड़ी लोइयाँ बनाई हुई हैं और देख सकते हो आप लोग हल्का सा आटा लगा करके इसकी मैंने एक बेलते हुए एक बड़ी सी रोटी बेल रही हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने पूरे चकले पर बड़ा सा एक रोटी बेल लिया और देख सकते हो आप लोग हमारी रोटी जो है ना बहुत ज़्यादा मोटी नहीं है, एक मीडियम रेंज की ही रोटी है, ठीक है। उसके बाद से मैं इस रोटी को कट कर रही हूँ बीच से। तो अभी मैं इसे पहले तो दो भाग में इस तरीके से कट कर रही हूँ, उसके बाद से चार भाग में, फिर छः और फिर जाके आठ भाग में। इस तरह से कट करने के बाद जो हमने आलू की स्टफिंग बना करके रखी हुई है, हम इसकी छोटी छोटी सी बॉल्स बना लेंगे। देख सकते हो आप लोग, हाथों से थोड़ा सा घुमाएंगे, एक छोटी सी बॉल बन जाएगी। इसी तरीके से सेम तरीके से हम दूसरी भी बॉल बना करके तैयार कर लेंगे। आप फ्रेंड्स चाहो तो ये वाली स्टफिंग आप अपनी किसी भी रेसिपी में इस्तेमाल कर सकते हो, तो इससे ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा आपकी रेसिपी। तो इस तरीके से बनाने के बाद सभी आलू के गोल बॉल्स को किनारे किनारे पे सभी पे रख देंगे। उसके बाद से साइड्स में ये मैं पानी लगा रही हूँ, जिससे कि ये इस तरह से कॉर्नर्स को हम उठा लेंगे और आपस में चिपका देंगे। तो पानी लगाने की वजह से ये अच्छी तरीके से आपस में चिपक जाएगा। देख सकते हो आप लोग, आराम से हल्के हाथों से जब दबाएंगे तो आराम से जो हमारा साइड का कॉर्नर्स है वो अच्छी तरीके से आपस में चिपक जाएंगे। अब दूसरे वाले कॉर्नर को भी उठा करके इन दोनों कॉर्नर्स के ऊपर रख देंगे। देख सकते हो आप लोग, इस तरीके से हल्के हाथों से इसे हम यहाँ पर रख देंगे, ठीक है, और हल्के हल्के हाथों से दबा देंगे। अभी मैं इसे उठा लेती हूँ और जो साइड्स में ये खुला हुआ हिस्सा है इसमें भी हमने पानी लगाया हुआ है, तो ये आराम से दबाएंगे जब हम ना, तो ये आराम से आपस में लॉक हो जाएगा, चिपक जाएगा, ठीक है। तो अभी ऊपर वाले हिस्से को भी अच्छी तरीके से चिपका देते हैं और ये वाले हिस्से को भी अच्छी तरीके से चिपका देते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हो आप लोग कि कितनी आसानी से हमारे छोटे छोटे से शेप अच्छी तरीके से आ गए हैं। तो आज हम बना रहे हैं समोसे। तो आज मैंने आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ mini samosa recipe. खासकर samosa जब बनाने की बात आती है तो कुछ लोगों को तो सोच में पड़ जाते हैं कि यार शेप कैसे दिया जाए, अब इसे काटो फिर कैसे मिलाओ फिर किस तरह से बनाया जाए। तो देखो आज mini samosa इस तरीके से एक नई ट्रिक और नई तरीके से हम मैं शेयर कर रही हूँ कि आप इस तरीके से बनाओगे तो ढेर सारे घर में समोसे भी बन जाएंगे और बिना किसी तामझाम का बन जाएंगे। तो देख सकते हो आप लोग, दूसरा वाला भी सेम प्रोसेस के साथ हम तैयार कर लेंगे और इसी तरीके से बाकी के जितने भी हैं उन सभी को हम बना करके तैयार कर लेते हैं। तो फिलहाल सभी को मैंने बना करके एक वाला जो एक बैच मैंने रोटी बेली हुई थी वो ये तैयार करके रख लिया हुआ है।
तेल को हम गैस पर रख देंगे मीडियम फ्लेम पर, अच्छे से तेल को गर्म हो जाने देंगे। उसके बाद से हम एक एक को इसमें डालते जाएंगे एक एक समोसे को। तो इस तरीके से हम सभी समोसों को एक एक करके डाल लेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ध्यान देने वाली बात है कि हमने अब गैस की फ्लेम को मीडियम से थोड़ा सा और कम आंच कर देना है, यानी कि मीडियम टू लो फ्लेम पर कर देना है और धीरे धीरे इसे पकाएंगे। इस तरीके से ये पकते हुए बिल्कुल कुरकुरा बनेगा दोनों तरफ से, यानी कि सभी साइड से घुमाते हुए इन्हें अच्छे तरीके से गोल्डन कर लेंगे, खूबसूरत सा कुरकुरा कर लेंगे। गैस की फ्लेम जैसे ही कम होगी ना फ्रेंड्स, ये धीरे धीरे धीमी आंच पर पकेंगे और तेल में अच्छी तरीके से पकने की वजह से ये बिल्कुल कुरकुरे हो जाते हैं। तो इस तरीके से चलाते हुए सभी साइड से मैंने पका लिया हुआ, देख सकते हो आप लोग कितना खूबसूरत सा कलर आया हुआ है। और लीजिए फ्रेंड्स, आज हमने आपके साथ शेयर किया हुआ mini samosa recipe. इसकी स्टफिंग इतनी कमाल की होती है, ऊपर से बिल्कुल कुरकुरा और क्रिस्पी होता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हो सके तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए हेल्दी खाइए और अपनी फैमिली को भी हेल्दी खिलाइए। Bye bye and take care.